हलो बच्चों, बच्चे यह जो मैं मैसेज दे रहा हूँ, वे मेनली क्लास 11 के बच्चों के लिए है, बहुत जरूरी मैसेज है, जैक लेगा 28 से बरहवी की अर्धवार्शिक परिक्षा, मतलब 11 औ 12 के बच्चों के लिए यह बढ़ा ही, बहुत इंपोर्टेंट नियु ज़ विद्याले, आपको पता होगा कि आपका जो प्लस टू स्कूल है, उसको दो वर्गों में रखा गया है, बहुत सारे बच्चे उत्कृष्ट विद्याले के अंतरगत आते हैं, और बहुत सारे का जो स्कूल होता है, वो आदर्स विद्याले के अंतरगत आता है, तो यह दो रहा है, हाँ फिरली इजामनेशन होने जा रहा है, इसी संदर्व में यह न्यूज पेपर में आया, तो मुझे लगा कि क्यों न यह न्यूज आप लोगों तक मैं पहुंचा दूँ, जारखन्ड एकेडमेक कॉंसील परिक्षा का आयोजन होगा करेगा, किस में होगा, तो 80 उ अगर आता है, तो फिर इजामनेशन बिलकूल होगा, आपको परिज्जा के तियारी करनी चाहिए, इसके लिए आवेदन की प्रकिरिया सुरू की जा रही है, 13 सितंबर तक सभी स्कूलों को आवेदन करना है, मतलब आपका फॉर्म फिलफ हो जाएगा, आठवी से बारहमी तक की परिक्षा जैक लेगा, जब की पहली से साथवी तक की परिक्षा का आयोजन जारखन्ड, सैक जिलों के माध्यम से प्रश्न पत्र इसकूलों को अपलब कराएगा, इसके बाद इसकूलों परिक्षा ली जाएगी, जैक ने जिला सिक्षा पदाधिकारियों को निर्देश दिया है, कि 13 सितंबर तक सभी स्कूलों से छात्र छात्राओं का आवेदन प्रपत्र भरवाले समय कम होने की वज़े से इसमें किसी प्रकार का समय में बढ़ोतरी नहीं की जाएगी, इसकूलों को समय पर आवेदन करने का असपष्ट दिर्देश दिया जाए, सितंबर अंतिम सप्ताह तक इसकूलों में अर्धवार्दिक परिक्षा का योजन किया जाएगा, जरूरी पॉइन फिर से सुन लेजिए, सेप्टेंबर लास्ट विक में आपका इग्यामनेशन होने का चांसेज है, तो मुखे बात क्या था, कि 80 उत्क्रिष्ट विद्याले और 325 आदर्स विद्याले में परिक्षा होगी, 13 सितंबर तक ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे, और होगा, यह जरूरी बात था बेटा, यह संदेश मैंने सोचा कि क्यो ना आप लोगों तक पहुंचा दूँ, तो बच्चे बिल्कुल अगर आप अपने स्कूल से कंशन कर लो, कि क्या आपका स्कूल, क्या उत्क्रिष्ट विद्याले या आदर्स विद्याले के अंतरकत आत है, तो आप अरिक्षा के तयारी में जून गया हो, चलो, ठीक है, ओके, बाइबाई